Sidharth Shukla का आज दोपहर तक ओशीवारा शमशान घाट में अंतिम संस्कार हो जाएगा। जी हाँ, जैसा कि आप सभी को पता है कि 40 साल के उम्र में कल उनका निधन हो चुका है, जो कि सबके लिए बहुत ही दुखी खबर है ये। और वैसे में अभी Bigg Boss 13 के बाद sidharth shukla ने shehnaaz के साथ बहुत ही अच्छा खासा टाइम निभा, अ, बिताया था। और अभी ये खबर आ रही है कि जब sidharth shukla आखिरी सांस ले रहे थे तब shehnaaz उनके बाजू में ही थी। जी हाँ, क्या है पूरी खबर, चलिए मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो जब sidharth shukla रात को सोने जा रहे थे तब उनके सीने में थोड़ा दर्द हुआ, तो उनके माँ ने और shehnaaz ने उनको नींबू पानी और आइसक्रीम खिलाया, फिर भी उन्हें ठीक नहीं हुआ। तो जब, अ, shehnaaz जा रही थी तो sidharth shukla ने बोला कि अभी तुम यहीं रहो और मेरी पीठ थपथपाओ, क्या पता शायद ठीक हो जाए। तो shehnaaz उनके पास ही रह गई, फिर भी उन्हें थो-, थोड़ा ठीक नहीं लग रहा था, तो sidharth shukla shehnaaz की गोदी में ही सो गए। उसके बाद shehnaaz भी साथ ही साथ सो गई, उनकी भी आंख लग गई थी। फिर जैसे ही सुबह 7 बजे shehnaaz की आंख खुली तब sidharth shukla एक ही पोजीशन में सोए हुए थे, बिल्कुल भी हिल डुल नहीं रहे थे। वैसे में shehnaaz बहुत घबरा गई थी और तुरंत उनकी मां को जगाया और बहुत घबराते घबराते चिल्लाने भी लगी यहाँ पर shehnaazgill, और वो सीधा 15 फ्लोर से 5वें फ्लोर तक गई, क्योंकि sidharth shukla की बहनें भी उसी बिल्डिंग में रहती थी। तो 15वें फ्लोर से 5वें फ्लोर तक वो चिल्लाते चिल्लाते गई shehnaaz। और फिर बाद में, अ, उनकी माँ ने फैमिली डॉक्टर को बुलाया और फिर यहाँ पर उन्होंने सजेस्ट किया कि इनको कूपर हॉस्पिटल ले जा। और जब ही कूपर हॉस्पिटल पहुंचे तब पता चला कि sidharth shukla is no more. जी हाँ, shehnaaz के गोदी में ही सोकर उन्होंने आखिरी सांस ली। और यहाँ पर कल उनके पापा ने भी ये बताया था कि मेरे सामने ही, अ, ये सब हुआ है, मैं बहुत घबरा रही हूँ, मैं क्या करूँ, मैं क्या करूँ, उन, उनको कुछ समझ में नहीं आ रहा था shehnaaz को। आपका क्या कहना है कमेंट में ज़रूर बताना और ऐसी एक्सक्लूसिव खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ।